लेकिए fighter jets में seat ejection नाम का एक feature दिया गया होता है अगर कभी भी fighter jet crash होने वाला होता है तो pilot इस feature का use करके अपनी जान बचा सकता है लेकिन ये जो commercial planes उड़ते हैं इन में pilot की जान बचाने के लिए ऐसा कोई भी feature नहीं दिया गया होता है अगर plane crash होता है तो pirate भी plane के साथ ही crash होता है तो क्या सिर्फ एक fighter jet के pilot की जान कीमती होती है commercial plane के pilot की जान की कोई value नहीं होती और अगर ऐसा नहीं है तो फिर seat ejection वाला feature commercial planes में क्यों नहीं दिया जाता है बड़ी interesting जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में इसलिए हमारे चनल को follow और subscribe कर लेजिए जब एक fighter jet जमीन पर crash होता है तो उसमें civilians के मरने के chance लगबग नाके बराबर ही होते है जोंकि fighter jets generally residential areas में नहीं उड़ते हैं जबकि commercial planes mostly residential areas के उपर से ही उड़ रहे होते हैं तो अगर एक commercial plane residential area में crash हो गया तो plane के passengers के साथ साथ उस शहर में भी बहुत लोगी जाने जाएंगी इसलिए pilot seat reject नहीं करते और अपनी आखरी साथ तक crash को रोकने की कोशिश ही करते रहते हैं